कलियाँ आने के बाद अगर हम अपने chrysanthemum में सही तरीके से ध्यान नहीं दे पाते, एक छोटी सी मिस्टेक क्या है, सारी की सारी हमारी मेहनत को जो है बेकार कर सकती है। तो हेलो दोस्तों, आपका मेरे गार्डन में स्वागत है। तो आप सामने ये देख रहे हैं chrysanthemum के बहुत ही प्यारा सा पौधा, जिनकी जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से इनकी कलियाँ आ गई हैं और ये कुछ टाइम में जो है ये प्लांट जो है प्रॉपर जो है ब्लूम हो जाएगा। तो दोस्तों वैसे chrysanthemum की बहुत सारी वैरायटी होती है, कुछ तो होते हैं जो अर्ली ब्लूमर होते हैं, यानी कि बहुत जल्दी जो है ब्लूम हो जाते हैं। जैसे ये वाली वैरायटी है, देखिए ये मिनिएचर वैरायटी है और इसी की कटिंग लेके मैं लगाई थी। अब देखिए ये अपने आप जो है बुशी हो रहा है, यानी कि मेरे कहने का मतलब क्या है कि आपने सुना होगा कि chrysanthemum को जितना पिंचिंग करेंगे उतने ही क्या है ये जो है घना होता जाएगा और जितना घना होगा उतने ही मात्रा में जो है ये फूल दे सकता है। एक पौधा जो है हज़ारों की संख्या से भी ज़्यादा जो है फ्लावर जो है दे सकते हैं। तो ये रही पिंचिंग के बाद, लेकिन कुछ ऐसी वैरायटी होती है जिनमें पिंचिंग की जो है बिल्कुल ही ज़रूरत नहीं पड़ती है। जैसे कि ये मिनिएचर वाली मेरी वैरायटी है, इसमें पिंचिंग की बिल्कुल ही ज़रूरत नहीं है, बिना पिंचिंग के ये जो है अपने आप मल्टीप्लाई होते हैं। और देखिए ये छोटा सा कटिंग मैं लेके आई थी नर्सरी से लास्ट ईयर जब सीज़न ऑफ हो रहा था। अब देखिए इसके बहुत सारे जो है पौधे बना लिए हैं। ये है मदर प्लांट, इसी का है ये बेबी प्लांट। और दो मैंने क्या है काफ़ी लेट जो है कटिंग लगा लिए हैं। अभी देखिए दो पौधे हैं रेडी हैं। तो जो अर्ली ब्लूमर होते हैं उनमें तो कलियां अच्छे तरीके से जो है आ गई हैं, इसमें कलियां आती हैं। देखिए कलियां आई हैं कितनी बड़ी बड़ी से, तो इससे आपको पता चल जाएगा कि इसमें जो फ्लावर आएंगे वो भी काफ़ी बड़े बड़े से आएंगे। देखिए कलियां काफ़ी बड़ी बड़ी सी हैं। और इसी का वैरायटी ये दूसरा है, देखिए इसमें भी कलियां जो है आ गई हैं और इसके भी फूल काफ़ी बड़े बड़े से जो है आएंगे। और इसके मुकाबले देखिए इनमें बिल्कुल कलियां जो आपको दिखाई दे रही है बिल्कुल छोटी छोटी सी दिखाई दे रही है। तो ये देखिए पहले तो ये खिल जाएगा, उसके बाद नंबर आएगा इसका, उसके बाद जो है ये जो है पौधा है ब्लूम होगा। और जो लेट ब्लूमर होते हैं ये वाले होते हैं पौधे, देखिए इनकी पत्तियों का शेप थोड़ी सी अलग है अकॉर्डिंग टू this. देखिए तो ये जो दो वैरायटी दिखाई दे रही है आपको, ये लेट ब्लूमर है, यानी कि थोड़ी सी लेट जाके जो है ये ब्लूम करते हैं। अब एग्जाम्पल के तौर पे इस कंटेनर को देखिए, कंटेनर नहीं ग्रो बैग में मैंने क्या है पौधे लगा रखे हैं। इसमें दो वैरायटी है, एक तो अर्ली ब्लूमर वाले हैं, देखिए येलो कलर के हैं, काफ़ी अच्छे से इनमें कलियां बन गई हैं। और वहीं पे दूसरे जो है इसमें बहुत थोड़े से बड़े बड़े से साइज़ के फूल आते हैं, लेकिन क्या है फूलों के जो साइज़ होती हैं बड़े होते हैं और इसके जो है छोटे होते हैं। तो ये पहले ब्लूम हो जाएगा और इसके मुकाबले ये थोड़ी सी जो है लेट ब्लूम होगा। तो देखिए यहाँ पे आपको पत्तियों का जो साइज़ है आपको अलग दिखाई देगा, ये देखिए।
तो बात करते हैं कलियाँ आने के बाद हमें इसके जो है केयर कैसे करनी चाहिए। सबसे पहले आपने क्या क्या करना है, आपने सुना होगा कि कलियाँ आए फर्स्ट तो आप उसको भी पिंचिंग कर सकते हैं, लेकिन क्या है, मेरी माने तो आप ऐसा बिल्कुल भूल के भी ना करें। पहला जो कलियाँ आए इनको पिंच करके नहीं हटाएं। अगर आप हटाना भी चाहते हैं तो वो अपनी रिस्क पे हटाएं। क्या पता कई बार क्या है, ये कलियाँ हमने पिंच कर दिया, दोबारा से इसमें कलियाँ बने ही ना, इसीलिए आपने कलियों को पिंच नहीं करना है। आपने अभी तक जो है पिंचिंग स्टॉप कर देना है। अब कोई पिंचिंग जो है किसी भी पौधे में नहीं करना है। एक तो ये हो गया। दूसरा है फंजीसाइड से स्प्रे करते रहना। अगर नहीं स्प्रे करेंगे तो क्या है, कीट पतंगों का जो है अटैक हो जाता है। अभी यहाँ पे मुझे दिखा था एक ना, इसमें छोटे छोटे से ब्लैक कलर के कीड़े लग जाते हैं। अब यहाँ पे देखिए, ये आपको दिखाई दे रहा है, ये देखिए इसमें अभी टाइम नहीं लगा मेरे को, इसमें किया ही नहीं मैंने ख्याल से। देखिए अब इसमें ये फंगस वगैरह लग गया और इसमें छोटे छोटे से कीड़े जो है मैं आपको दिखाती हूँ, बड़ी तेज़ी से ये जो फैल जाते हैं। ये देखिए, आपने chrysanthemum में देखा होगा, ये काले कलर के जो कीड़े होते हैं ये फैल जाते हैं। इनको हटाने के लिए जो है अभी देखिए कलियां इनकी अभी नहीं आई हैं, हल्की हल्की मतलब आ रही हैं, तो अभी हम इस पे जो है फंजीसाइड से स्प्रे कर सकते हैं। नहीं तो क्या है, वो डैश यानी कि राख लेके इनके ऊपर जो है स्प्रिंकल कर देंगे। तो इसको मैं कर दूंगी अभी मॉर्निंग का टाइम में, इवनिंग में करूंगी। ये देखिए, तो क्या है, हमें फंगस से बचाना बहुत ज़रूरी है। और यही पौधा है जिसमें जो है ये अटैक हुआ है। तो इस पौधे को क्या है, जिस भी पौधे में मान लीजिए अटैक हो गया है, तो इसको हमने क्या है बाकी पौधों से दूर रख देना है। ये देखिए कितना दूरी पे रखा हुआ है। तो ये काम करना बहुत ज़रूरी है ताकि ये जो फंगस जो है, जो भी है, दूसरे प्लांट में जो है ट्रांसफ़र ना हो। तीसरी बात, अभी ठंड का मौसम आ गया, हवा में भरपूर नमी है, तो हम रेगुलर बेसिस पे पानी ना दे के गमले की मिट्टी एक बार हम चेक कर ले कि गिल्ली है या ड्राई है, तब हम इनको पानी दिए। अगर हमने पानी देते रहे बिना सोचे समझे तो ये हाल होगा जैसे इस मेरे पौधे को हुआ है। देखिए पत्तियां पीली पीली सी हो गई हैं। अब मैंने इनमें क्या है बिल्कुल पानी देना स्टॉप कर दिया है। रीज़न ये है कि ये मुझे दिखाई नहीं देता था गमला की गिल्ला है कि सूखा है मिट्टी, तो मैं जो है पानी देती जो है गई, इसकी वजह से ये जो है प्रॉब्लम आई है। सेम ऐसे ही है, ज़्यादातर ये समस्या जो आती है जो प्लास्टिक वाले pot होते हैं उनमें ही आ, आती हैं, बाकियों में तो नहीं आती हैं। देखिए इसमें भी मैंने पानी नहीं दिया, आज भी पानी नहीं दूंगी। और तीसरी बात, पानी ज़्यादा दे दिया तो भी प्रॉब्लम है, पानी नहीं दिया, दो दिन मिस कर गए तो भी प्रॉब्लम आएगी। देखिए पौधे की कंडीशन कितनी बुरी हो गई है। अब इसमें क्या चक्कर है कि पौधा तो बड़ा जो है बड़ा हो गया है, दो पौधे लगे हुए, इसमें पानी थोड़ा सा आ पाता है, देखिए यहाँ से जो है गिर जाता है। तो इसमें रुक रुक के हमें, मुझे क्या है दो से तीन बार पानी देना पड़ेगा, तभी ये जो है इसकी कंडीशन ठीक होगी। तो पानी ना मिलने की वजह से ये जो है इसकी पत्तियाँ देखिए ये बिल्कुल जो है सूख गई है, पौधे जो है अच्छे अच्छे से जो है दिखाई नहीं दे रहा है। देखिए ये तो ये भी जो है हमने ध्यान रखना है, कलियाँ आने के बाद पानी की कमी नहीं होना चाहिए, यानी कि नमी मेंटेन करके रखना है, ना ही ज़्यादा पानी देना है और ना ही जो है अंडर वाटरिंग रखना है। तो दोनों ही कंडीशन में हमें पौधे का जो है मेंटेन करना है, अगर हमें अच्छे तरीके से फूल जो है लेने हैं तो। अगला पॉइंट है, जितने भी मान लीजिए किसी भी वजह से आपकी क्रिसेंथेमम की कंडीशन ये हो गई, जैसे ये मेरे पौधे की हुई है कम पानी की वजह से, तो इसमें देखिए बहुत सारी येलो लिप्स, ब्राउन लिप्स जो है आ गए हैं, तो हमने क्या है इनको हटा देना है ताकि आ, दूसरा कुछ अटैक ना हो, यानी कि मेरे कहने का मतलब फंगस वगैरह जो है ना पनपने पाए। और वैसे भी ये ब्राउन लिप जो है इसमें पड़े हुए हैं, पत्तियां जो है, तो क्या ये अच्छा लग रहा है देखने में? बिल्कुल ही नहीं अच्छा लग रहा है। तो फिर क्या करेंगे, हम इनको जो है हटा देंगे इस टाइम पे। ये देखिए ये सारी की सारी हमने क्या है रिमूव कर देना है, ये कुछ इस तरीके से ही देखिए, ताकि कोई और जो है दूसरी समस्या जो है पौधे में ना लग पाए। और जो मेन अगला पॉइंट है हमने नोट करना है, देखिए दो टाइप के जो है chrysanthemum जो है मेरे पास है फिलहाल, मतलब chrysanthemum की वैरायटी बहुत यानी कि हज़ारों की संख्या में जो है है इनकी। तो अगर जिस भी वैरायटी के जो फूल होते हैं बड़े साइज़ के होते हैं, तो आप उनको ज़्यादा पिंचिंग ना करते हुए एक बार पिंचिंग करें, उसके बाद छोड़ दीजिए। जैसे देखिए यहाँ पे मैंने एक बार ही पिंचिंग किया और इसे भी देखिए एक बार ही पिंचिंग किया। इस वैरायटी को मूनशाइन I think बोलते हैं, तो उसमें ज़्यादा पिंचिंग नहीं की जाती। अगर ज़्यादा पिंचिंग करेंगे तो बहुत ज़्यादा जो है ब्रांचेस मल्टीप्लाई होंगे, लेकिन फूल क्या है कलियाँ तो आ जाएंगी लेकिन ब्लूम नहीं हो पाएंगी और फूल जो है बड़े साइज में जो है ओपन नहीं हो पाएंगे। जैसे लास्ट ईयर मेरे से जो है मिस्टेक हो गया है, तो इस बार क्या है देखिए मैंने इसमें पिंचिंग बिल्कुल नहीं किया, छोटा सा पौधा है अभी। और वही दूसरी वैरायटी है, इसमें देखिए बहुत टाइम मैंने पिंचिंग कर दिया, तीन से चार बार पिंचिंग कर चुकी हूँ इसमें। देखिए ये लास्ट पिंचिंग थी, अब पिंचिंग करने की कोई जरूरत नहीं है। जितनी भी वैरायटी है इस टाइम पे पिंचिंग जो है स्टॉप कर देना है। तो ये देखिए ये मैं बताना चाहती हूँ, अगर आपके पास जो है आपने देखा होगा कि लास्ट ईयर बड़े साइज़ के फूल आ रहे हैं, यानी कि डहलिया के साइज़ के फूल जो आते हैं उसमें ज़्यादा पिंचिंग ना करें, सिंपल तरीका है याद रखने का। इसमें भी देखिए ज़्यादा पानी की वजह से जो है प्रॉब्लम आ गई थी। देखिए अब सारी की सारी पत्तियाँ अच्छी तरीके से जो हेल्दी हो गई है, पानी का कंट्रोल हो गया तो। तो सब कुछ कर लिया हमने। अब हम बात आती है इस पे कि कलियाँ आ तो गई हैं, लेकिन अब क्या है इनको खिलने के लिए भाई एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी, यानी कि इनको भी ड्रिंक चाहिए, फूड चाहिए। तो अभी हम इस टाइम पे क्या दें, अभी तक तो क्या है हम इनको डीएपी वगैरह देते आए थे। तो कलियाँ आने के बाद हमने इनको देना है एनपीके। एनपीके नहीं है तो आप एंजाइम भी जो है दे सकते हैं, कैल्शियम दे सकते हैं, या फिर अगर ऑर्गेनिक में जाना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं मस्टर्ड खली फर्टिलाइज़र।
तो कैसे बनाना है, ऊपर जो मैं हाईलाइट जो है मैं दे दूँगी आपको। बनाने का बिल्कुल सिंपल तरीका है। मस्टर्ड खली लेना है, नीम खली ले लीजिए साथ में, अच्छा रहेगा, फंगस वगैरह ना पनपने पाए। बस तीन से चार दिन तक रख लीजिए, अगले दिन जो है बन के रेडी हो जाएगा लिक्विड। उसमें लीजिए एक पार्ट लिक्विड, उसमें आठ से दस गुना पानी मिलाइए और पौधों को जो है तीन सौ से चार सौ एम एल जो है, अगर आठ इंच का गमला है तो आप उनमें जो है देते जाइए। बस हमने ये फर्टिलाइज़र देना है। जब कलियाँ ब्लूम हो जाए तो उसके बाद हमने क्या है, इनको छोड़ देना है, सिर्फ पानी ही देते रहना है और कुछ देने की ज़रूरत नहीं है, ना ही खाना ना ही कोई फंजीसाइड से स्प्रे, सिर्फ पानी देना है ताकि जो है नमी मेंटेन रहे और जो है फूल है काफ़ी लंबे वक्त तक जो है चल चलता रहे। तो फर्टिलाइज़र क्या देना है कल मैं आपके साथ शेयर करूंगी, क्योंकि मेरे फर्टिलाइज़र जो है अभी मैंने बनाए हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं क्या है फर्टिलाइज़र अभी बनाई हूँ। अब ये दूसरा दिन है, ये भी दूसरा दिन है। तो ये है सरसों खली फर्टिलाइज़र, विंटर फ्लावर के लिए बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र है और दो दिन लगेगा, इसके बाद ये फर्टिलाइज़र बन के रेडी हो जाएगा। कैसे देना है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। आप भी गुलदाउदी को अच्छे तरीके से ख्याल रखिए ताकि अच्छे तरीके से ये ब्लूम हो पाए।